तो welcome back to the channel QuickPrep Classes. My name is Sharukh Saifi. बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के बीए प्रोग्राम के बारे में। इससे पहले मैंने आपको ऑनर्स से रिलेटेड चीज़ें बता दी हैं, चाहे फिर वो बीए ऑनर्स ज्योग्राफी हो, सोशियोलॉजी हो, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, इनसे रिलेटेड। अब बहुत सारे बच्चे प्रोग्राम भी करना चाहते हैं, तो ये डेडिकेटेड वीडियो सिर्फ बीए प्रोग्राम से रिलेटेड ही है। और एक चीज़ पहले क्लियर कर देता हूँ बच्चों, अभी जो मैं वीडियो आपके लिए लेके आ रहा हूँ ये रेगुलर बेसिस वाली है। जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के रेगुलर कॉलेजेस हैं उससे रिलेटेड बीए प्रोग्राम वाला ये कोर्स है, जिसमें हर एक बच्चे को CUET exam में अपीयर होना पड़ेगा। जब वो बच्चा CUET exam को देगा, उसे स्कोर कार्ड मिलेगा, उसके हिसाब से वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो जो कॉलेजेस हैं जिसमें बीए प्रोग्राम करवाया जाता है उसमें एडमिशन ले सकेगा रेगुलर बेसिस पे। अभी वो बच्चे जो एसओएल से करना चाहते हैं उनके लिए CUET exam वैसे भी कंपलसरी नहीं है, तो एसओएल वाले बच्चों के लिए जो वीडियो आएगी वो इसके बाद आपको देखने को मिलेगी। अभी हम CUET exam को लेकर एलिजिबिलिटी की बात कर रहे हैं बीए प्रोग्राम को लेकर, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है, आ, उसे हम एक बार सॉर्ट आउट कर लेते हैं, ठीक है। तो चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं हम बीए प्रोग्राम के बारे में। तो देखिए बच्चों, आप जानते हो कि CUET exam आपकी बार फर्स्ट टाइम दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो रहा है, ऑलमोस्ट 45 यूनिवर्सिटी में हो रहा है, तो नया एक्सपीरियंस है हर एक बच्चे के लिए। आप पहले ऐसे बच्चे जो देने जा रहे हो, इससे पहले मेरिट बेस पर ड्यू के अंदर एडमिशन होता था इन कोर्सेज के अंदर, ठीक है। तो अब बच्चा प्रोग्राम करना चाहता है तो उससे पहले उसे एक रजिस्ट्रेशन कैसे फिलअप करना है वो वाली वीडियो देख लेनी चाहिए, उससे आपको बहुत सारा आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। हम मेन बात करें इस प्रोग्राम की, तो देखिए डिग्री भी आपको बीए प्रोग्राम की ही मिलेगी और ये जो आपको कोर्स प्रोवाइड कराया जा रहा है इसका नाम भी बीए प्रोग्राम है। अब बीए प्रोग्राम में क्या स्पेशल देखने को मिलता है, इसमें मल्टीपल सब्जेक्ट देखने को मिलते हैं, जबकि ऑनर्स वाले के अंदर हमें एक सिंगल सब्जेक्ट देखने को मिलता है जो कि 80 टू 90 परसेंट उसका पोर्शन आपको अलग अलग सेमेस्टर में पढ़ना पड़ता है और कुछ इलेक्टिव सब्जेक्ट के तौर पे भी कुछ अदर सब्जेक्ट होते हैं, लेकिन इसमें पर्टिकुलर आपको कोई एक सब्जेक्ट में ना पढ़कर अदर सब्जेक्ट के बारे में भी पढ़ना पड़ता है, जैसा कि आप स्कूल बेसिस पे पढ़ते आ रहे हो, जिसमें आप लैंग्वेजेस के साथ अदर मल्टीपल सब्जेक्ट भी पढ़ते हो, ठीक प्रोग्राम भी उसी के तरीके है, ठीक है। अब इसका क्राइटेरिया क्या रखा है दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, तो देखिए बच्चों, सबसे पहले आपको बोला है कि डोमेन, जर्नल और ऑप्शनल लैंग्वेज तो इसके अंदर इंक्लूड की गई है, ठीक है। अब वो कैसे कैसे की गई है आपको ऑप्शन में दिया गया, आपको जो अच्छा लगे आप उसी के बिहाफ पर सिलेक्शन करना इन इन चीजों का। तो पहला वाला क्राइटेरिया है कि any one from section one plus any three from section two. कहने का मतलब थोड़ा एक्सप्लेन करके अभी इस वाले पर आएंगे, ये वाले पार्ट पे। और इसके ऑप्शन में दिया है कि any one from section one plus any one from section two plus section three, तो तीन सेक्शन। तो इस वाले में बोला है कि तीनों सेक्शन से आपको एक एक चूज करना है। अब वो कैसे बोला है, तो सबसे पहले क्राइटेरिया कि आपको CUET Exam देना होगा, ठीक है भैया दे देंगे। और उसके बाद एक मिनट जरा मैं इसे, अब कॉम्बिनेशन को बोला है, कॉम्बिनेशन को लेकर इसका हम क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो पहला वाला हम इसको लेकर करते हैं और दूसरा वाला हम इसको लेकर करेंगे, समझ गए। तो पहले वाले कॉम्बिनेशन में देखिए क्या बोला है, any one from section one, तो any one language from list A, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अपना क्राइटेरिया रखा है और वो भी मैं आपको दिखा रहा हूं उनकी लिस्ट है। उसके बाद उन्होंने बोला कि any three from section two. अब फ्रॉम सेक्शन टू से आपको कैसे सेलेक्ट करना है, तो आपको सबसे पहले दो सब्जेक्ट करने हैं लिस्ट बी वन से, और एक सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करना है लिस्ट बी वन या फिर बी टू से। होप सो कि आप अच्छे से समझ चुके होंगे। उसी तरह आपको ऑप्शन में बोला है कि any one from section one, तो इसमें कॉम्बिनेशन टू को बोला है कि एक लैंग्वेज आपको लिस्ट ए से सेलेक्ट करनी है और any one from section two, और इसमें बोला है कि any one subject from either list B one और बी, बी टू। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसा ऑनर्स वाले में मैंने आपको बताया था, लेकिन इसके अंदर एक चीज और इंक्लूड हो गई है, वो है सेक्शन थ्री। और हर एक बच्चा जानता है कि सेक्शन थ्री में उसे जनरल टेस्ट देना होगा, जिसके अंदर बच्चों करंट अफेयर, आपका बेसिक मैथ आएगी और साथ ही रीजनिंग होगा और जीके भी इसके अंदर इंक्लूड होता है और हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज भी देखने को मिल जाती है छोटी छोटी। तो ये आपका जनरल टेस्ट होता है। तो कॉम्बिनेशन टू के अंदर ये चीजें रखी गई है, तो इसमें से आपको कॉम्बिनेशन अपना सेलेक्ट करना है, या फिर आप ये वाला कर लीजिएगा या फिर ये वाला कर लीजिएगा। लेकिन इसमें साफ ये क्लियर हुआ पड़ा है कि जो मेरिट है, merit will be based on the best, जी हाँ, best CUET score obtain from any of above mention. तो जो आपने इनमें से अच्छे से अच्छे स्कोर प्राप्त किए होंगे उसी के बिहाफ है कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट का क्या निकालेगी, ड्यू कट ऑफ निकालेगी। तो आपके जैसे आपने ये वाले क्राइटेरिया से दिया, आपका जो भी स्कोर आया तो उसमें साफ लिखा होगा, अगर आप इससे मैच करते हो तो डेफिनेटली आप एडमिशन ले सकते हो। इसमें बोला है कि as the weightage of the CUET section is not the same appropriate portion will be done. कहने का मतलब यही है बच्चों कि इसमें आपको जरा ध्यान से अपना कॉम्बिनेशन फर्स्ट और सेकंड को सेलेक्ट करना पड़ेगा। और मेरे हिसाब से अगर आप पूछना चाहो तो ज्यादातर बच्चे इस वाले सेक्शन के ऊपर ज्यादा जाएंगे क्योंकि वो ईजी है, और इस वाले सेक्शन पे थोड़ा कम जाएंगे इस वजह से क्योंकि इसके अंदर एक चीज ऐड हो गई है, वो है जनरल टेस्ट, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ तीन ही ऑप्शन चूज करने को बोल रहा है, तीन ही सब्जेक्ट और टेस्ट ऑलमोस्ट। इसमें आपको कितने करने पड़ रहे हैं, चार करने पड़ रहे हैं। तो देखिए एक ये हो गया, एक ये हो गया और सेक्शन थ्री जनरल टेस्ट वाला ये हो गया। तो आप उसी हिसाब से आ, जो आपको अच्छा लगे वो सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन जो बच्चा कॉम्बिनेशन टू सेलेक्ट करेगा तो फिर उसे अपने स्लॉट के अंदर ये भी मेंशन करना पड़ेगा कि वो जनरल टेस्ट देना चाहता है या नहीं देना चाहता, तो उसे भी यस करना पड़ेगा। अगर वो नहीं देना चाहता तो वो मर्जी उसकी है, ठीक है। होप सो कि आप समझ गए होंगे। थोड़ा बहुत और आसान भाषा में एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने खुद अपनी तरफ से सेलेक्ट कर लिया। अगर मैं कैंडिडेट हूँ और मैं अपना रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ बीए प्रोग्राम में तो मैं कैसे करता, तो जैसे मैं कॉम्बिनेशन वन में अगर मैं बात कर रहा हूँ तो बहुत सारे बच्चे होंगे कि उसने एक लैंग्वेज सेलेक्ट करने को बोली तो मैंने हिंदी को सेलेक्ट कर लिया, उसने दो सब्जेक्ट सेलेक्ट करने को बोले प्रोग्राम में तो मैंने हिस्ट्री और पॉलिटिकल को कर लिया। उनने बोला था कि लिस्ट बी वन से करनी है तो लिस्ट बी वन के अंदर ये दोनों सब्जेक्ट इंक्लूड है। उसके बाद मैंने एक सब्जेक्ट करना था लिस्ट बी वन या फिर बी टू से, तो मैंने एक सब्जेक्ट हो सकता है मैं ज्योग्राफी सेलेक्ट कर लूँ या फिर सोशियोलॉजी, एक ही है ये दोनों, ऑब्लिक इसलिए लगा दिया, ठीक है। और सेक्शन टू के अंदर कॉम्बिनेशन में एक लैंग्वेज सेलेक्ट करनी थी तो हिंदी कर ली, एक डोमेन सब्जेक्ट सब करना था बी वन से, लिस्ट बी वन से, तो मैंने पॉलिटिकल कर लिया, और जनरल टेस्ट तो कॉमन ही रहने वाला है। हो सो कि आप ये चीजें अच्छे से समझ चुके होंगे। अब हो सकता है कि फर्स्ट टाइम वीडियो देखने वाले बच्चों को पता नहीं चल रहा होगा कि लिस्ट ए क्या है, list B one B two क्या है। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी का ये क्राइटेरिया ऐसे रखा गया है, ये आप देख लीजिएगा। इसके अंदर लिस्ट ए के अंदर सारी कॉमन लैंग्वेजेस आपको देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर हिंदी और इंग्लिश के अलावा, हिंदी और इंग्लिश के अलावा रीजनल लैंग्वेज, चाहे वो तमिल हो, तेलुगु हो वगैरह वगैरह, और साथ ही फॉरेन लैंग्वेज, चाहे वो स्पेनिश हो या फिर रशियन हो या फिर जापानीज हो या इटालियन हो, वो सारी के सारे इंक्लूड कर दिए। तो इसमें से आपको एक मात्र लैंग्वेज को चूज करना पड़ेगा अगर आप बीए प्रोग्राम करना चाहते हो। तो ज्यादातर बच्चे हिंदी और इंग्लिश में से ही सेलेक्ट करेंगे। बाकी मैं लिस्ट बी के बारे में बता रहा था, तो ये बच्चों लिस्ट बी है जिसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, बी वन और बी टू में। तो बी वन से जैसे पहले वाले सेक्शन में आपको दो सब्जेक्ट चूज करने को बोले थे, तो ये बी वन कैटेगरी है, इसके अंदर जियोग्राफी भी है, हिस्ट्री भी है और पॉलिटिकल साइंस भी है और सोशियोलॉजी भी है। तो दो करने हैं तो दो कोई भी आप कर सकते हो। और लास्ट वाले ऑप्शन में बोला था कि बी टू से कोई एक सब्जेक्ट कर सकते हो या फिर बी वन से, तो वो आपकी इच्छा है, इससे ही आपका क्राइटेरिया फुलफिल हो जाएगा। होप सो कि आप अच्छे से समझ चुके होंगे।
जब आप बच्चों अपना फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे और अपने स्लॉट को चूज कर रहे होंगे तो इसमें साफ बोला है कि इसके अंदर पहले वाले स्लॉट में मैक्सिमम आप फोर टेस्ट दे सकते हो। तो देखिए फोर टेस्ट अगर आपको देना है, बीए प्रोग्राम करना है, तो आपको कैसे करना होगा। तो आपने एक लैंग्वेज के तौर पे किसे चूज किया, आपने एक लैंग्वेज के तौर पर आपने हिंदी को चूज कर लिया, डन यहाँ पे। उसके बाद दो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट आपको चूज करने थे, तो आपने यहाँ पे दो डोमेन सब्जेक्ट चूज कर लिए और आपको जनरल टेस्ट पे पूछा जाएगा येस और नो वाला ऑप्शन। तो अगर आप येस कर दोगे तो आपको कॉम्बिनेशन टू वाला पार्ट देखने को मिल जाएगा। कहने का मतलब ये कॉम्बिनेशन टू वाला पार्ट है ना, तो इसमें जनरल टेस्ट वाला है, तो फिर आपको स्लॉट वन में ही ये सारी चीजें आपकी फुलफिल हो जाएगी। लेकिन इन केस अगर आप स्लॉट वन देना ही नहीं चाहते, भैया आप जनरल टेस्ट देना ही नहीं चाहते, तो ये वाला ऑप्शन नो कर दोगे, लेकिन फिर भी आपको इसके अंदर सब्जेक्ट और ज्यादा चूज करने पड़ जाएंगे, फिर आपकी डबल फीस लग जाएगी। तो इसलिए बेटर यही है कि आप सेकंड वाले स्लॉट में पांच टेस्ट देने को बोले गए ना मैक्सिमम, तो आपको क्या करना है बीए प्रोग्राम में, तो सिंपली आपको सेक्शन ए से एक लैंग्वेज चूज कर लेनी है, आपने हिंदी कर ली, देन उसके बाद चार सब्जेक्ट है और डोमेन स्पेसिफिक में, तो आपने दो सेलेक्ट कर लिए एक कैटेगरी से और एक सेलेक्ट कर लिया एक कैटेगरी से। तो आपने एक हिंदी चूज करी, एक आपने हिस्ट्री और पॉलिटिकल चूज कर ली, और लास्ट वाली जो थी आपने एक सोशोलॉजी चूज कर ली। तो बीए प्रोग्राम का क्राइटेरिया आपका सेकंड स्लॉट से इजीली हो सकता है। बस ध्यान रखना, जो बच्चे कॉम्बिनेशन पार्ट टू का देंगे तो फिर उसे जनरल टेस्ट वाला ऑप्शन यस करना पड़ेगा और वो सिंगल यही वाला स्लॉट फिलअप कर दे। दोनों में ही आपके छह सौ पचास रुपए ही लग रहे हैं, कोई दोनों भरने की जरूरत नहीं है बीए प्रोग्राम करने के लिए, स्पेशली इन दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर। ठीक है, अगर किसी भी बच्चे को ये चीजें समझ नहीं आ रही है तो I suggest इससे पहले जो मैं वीडियो डाल रहा हूं स्टेप बाय स्टेप आप उन्हें देखते रहिएगा, तभी आपको ज्यादा समझ आता रहेगा। ठीक है बच्चे, और बात कर ले आपके स्लॉट के टाइमिंग की, तो मॉर्निंग वाला नौ बजे से लेकर बारह बज के पंद्रह मिनट पे है, यानी कि एक सौ पचानवे मिनट आपको देखने को मिलेंगे। इवनिंग वाला जो स्लॉट टू है वो आपका एक तरीके से 225 मिनट्स का है, यानी कि तीन बजे से लेकर छः बज के पैंतालीस मिनट, यानी कि तीन घंटा पैंतालीस मिनट ये वाला आपका टाइम रहेगा, और इसमें तीन घंटा पंद्रह मिनट आपका ये वाला टाइम रहेगा, I S T Indian standard time. Hope so कि आप सारी चीजें समझ चुके होंगे। तो ये बीए प्रोग्राम की एलिजिबिलिटी थी ओवरऑल जो आपको देखने को मिली। ठीक है बच्चे, मैं आपको एक बार कॉलेजेस दिखा देता हूँ कि कौन-कौन से कॉलेजेस है जो बीए प्रोग्राम कंडक्ट करवा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे ये बैचलर ऑफ आर्ट्स हो गया, और यहाँ पर अगर आप प्रोग्राम पे क्लिक करोगे तो ये वाला जो लास्ट ऑप्शन है इसमें देखोगे बीए प्रोग्राम, इस पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको वो सारी चीजें देखने को मिल जाएगी।
तो ये है आपका बीए प्रोग्राम और इसके अंदर देखिए क्राइटेरिया वही दे रखा है जो अभी मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये सभी कॉलेजेस है जहाँ पे जो सीट्स अवेलेबल है वो कुछ इस टाइप से है। देखिए बहुत सारे कॉलेजेस है जो करवा रहे हैं बीए प्रोग्राम, ऑलमोस्ट 45 कॉलेजेस हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर और सभी कॉलेजेस में जो सीट्स की जो भरमार है वो बड़ी मात्रा में देखने को मिल रही है। लेकिन ये सीट इतनी इसलिए ज़्यादा देखने को मिल रही है बच्चों क्योंकि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है बीए प्रोग्राम के अंदर। बहुत सारे कॉलेज अलग अलग टाइप से निकालेंगे, तो इसलिए आप जरा ध्यान से पेपर देना। कोई कॉलेज होगा कि वो हिस्ट्री के साथ इंग्लिश मांग रहा होगा, कोई कॉलेज पॉलिटिकल साइंस के साथ हिंदी मांग रहा होगा, कोई कॉलेज आपको सोशियोलॉजी के साथ पॉलिटिकल मांग रहा होगा। तो सबका अपने अपने क्या होगा क्राइटेरिया होगा, इसलिए यहाँ पे सीट्स क्या है बहुत सारी हैं। तो अच्छा कोर्स है, करना चाहो तो आप इजीली कर सकते हो, स्कोप सभी में आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, होप्स हो कि आपको बीए प्रोग्राम दिल्ली यूनिवर्सिटी की एलिजिबिलिटी सारी अच्छे से पता चल चुकी होगी। अगर कोई डाउट है फिर भी अभी भी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं वहां पे रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। ठीक है, बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।